आज हम करेले की सब्ज़ी बनाएँगे, वो भी अलग तरीके से। तो हम karela, ये ताज़ा karela है, इसको अच्छे से धुल के अब इसे हम कट करेंगे। करेले में जो पड़ने वाली चीज़ें हैं मैं उसे दिखाती हूँ। प्याज कटा हुआ, लहसुन, धनिया की पत्ती। आपको अगर मिर्च खाने का मन हो तो मिर्च डाल सकते हैं, हम मिर्च नहीं डालेंगे क्योंकि ऑलरेडी karela कड़वा होता है। और ये सभी चीज़ें अब हम साइड में रखते हैं। अब करेले को कट कर लेते हैं। गोल में काटिए या कोई भी शेप आप दे सकते हैं। करेले को साइड में रखते हैं। गैस पर कढ़ाई को रखते हैं तेल को गर्म होने के लिए। और हम करेले को तल के बनाएँगे, सब्जी डायरेक्टली नहीं बनाएँगे। अब तेल गर्म हो चुका है, इसमें हम करेले को तलने के लिए डाल देते हैं। कम हाई फ्लेम पे गैस को रखना है। और देखिए इसे बराबर हम चलाते रहेंगे। और अब हम इसको निकाल लेते हैं। ये अब रेडी हो चुका है तल के। अब हम दूसरा राउंड इसमें डालेंगे। और देखिए कितना अच्छा कलर आया है और कितना अच्छा लग भी रहा है। तो आप इस तरीके से ज़रूर बनाइए। और इसी तरीके से सभी करेले को हम तल लेंगे। ये रेडी हो चुका है। अब हम सब्जी बनाते हैं इसका। जीरा, अजवाइन, मेथी का तड़का देंगे। अब प्याज, लहसुन डाल के हम तड़क देंगे सब्जी को। तो हल्का ब्राउन होने तक हम भूनेंगे प्याज लहसुन को। अब ये रेडी हो चुका है। अब हम इसमें करेले को डालते हैं। karela ज़्यादा हम पकाएंगे नहीं क्योंकि ऑलरेडी तला हुआ था। तो हल्दी पाउडर, स्वादानुसार नमक। आप इसमें गरम मसाला भी डाल सकते हैं, लेकिन हम मसाला का प्रयोग नहीं कर रहे हैं, सादा बना रहे हैं। और देखिए ये हमारा बहुत ही टेस्टी सब्जी रेडी हो चुका है और बच्चे तो बहुत ही पसंद से खाएंगे। अब हम इसमें धनिया की पत्ती डाल के गैस को करते हैं बंद। सर्व के लिए रेडी हो चुका है। तो मेरे द्वारा बताई गई ये करेले की रेसिपी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। Bye bye.